Hey guys, मेरा नाम सचिन और आप देख रहे हैं superhero comics. तो यार आपको इन्फिनिटी वॉर में थॉर की वकांडा में एंट्री तो याद होगी ही। वो पूरे mcu की हिस्ट्री में एक ऐसा मोमेंट था जिसने कईयों को थॉर का जबरा फैन बना दिया। लेकिन क्या आपको पता है, वो तो सिर्फ एक टीजर भर था। कॉमिक्स में थॉर के कुछ ऐसे पावरफुल वर्जन्स हैं जो अगर mcu में दिख जाएं तो वकांडा में थॉर की एंट्री भी उनके सामने फीकी पड़ेगी। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ थॉर के दो मोस्ट पावरफुल वर्जन्स की, यानी Rune King Thor और Phoenix King Thor. Comics में इन दोनों की पावर्स के बारे में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन है, इसलिए आज हम इसी पर बात करेंगे और देखेंगे कि इनमें से कौन सा थॉर सबसे ज़्यादा पावरफुल है। तो वीडियो को सीट थाम कर बैठेगा और अगर थॉर के फ़ैन हो तो वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि हमारे यहाँ सबसे ज़्यादा थॉर ही चलता है। लेकिन आप हमेशा पूछते कि मुझे इतने फाड़ू वॉलपेपर्स मिलते कहाँ से हैं। अब मैं आपको हर एक फ़ोटो का लिंक तो शेयर कर नहीं सकता, इसलिए आज मैं आपको नॉक्स लकी वॉलपेपर नाम की एक एप्लीकेशन बता रहा हूँ, जिसमें आपको अवेंजर्स से लेकर एनिमे तक ट्वेंटी प्लस कैटेगरीज में सिक्स लाख एपिक वॉलपेपर्स मिल जाएंगे। इसके लिए आपको बस गूगल प्ले स्टोर में जाकर नॉक्स लकी वॉलपेपर के लिए सर्च करना है। आप ऐप पर क्लिक करिए, उसे इंस्टॉल कीजिए और फिर देखिए कमाल। अब मेरी तरह किसी भी टॉपिक पर सर्च करके वॉलपेपर को या तो होम स्क्रीन पर लगाइए या फिर लॉक स्क्रीन, दोनों पर। बाकी इसमें फिल्टर्स भी हैं जिससे आप वॉलपेपर का रंग रूप दोनों चेंज कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ हर दिन वॉलपेपर्स अपडेट होते रहते हैं। बाकी ये ऐप टिकटॉक और इंस्टाग्राम की वीडियोज़ को भी स्क्रीन पर as a live wallpaper set करने का ऑप्शन देती है। इसके लिए आपको बस इंस्टाग्राम में जाकर किसी भी वीडियो पर इन तीन डॉट्स पर क्लिक करके शेयर टू का ऑप्शन सेलेक्ट करना है। फिर नॉक्स लकी पर क्लिक करने के बाद वीडियो स्क्रीन पर सेट हो जाएगी। टिकटॉक में भी ऐसा ही है, बस शेयर बटन पर क्लिक करके फिर तीन डॉट्स पर जाकर नॉक्स लकी सेलेक्ट करें, आपकी वीडियो स्क्रीन पर होगी। लाइव वॉलपेपर्स इस ऐप के होम पेज पर जाकर इस तरह से भी सेट हो सकते हैं। अगर यूज़ करने के बाद आपको ये एप्लीकेशन अच्छी लगे तो इसे प्ले स्टोर पर जाकर अपने हिसाब से रेट करें, बाकी तो आपको पता ही है। और एक और बात, ये ऐप आईओएस डिवाइसेस के लिए भी बन चुकी है। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो इस चैनल को सपोर्ट करने के लिए उसे डाउनलोड ज़रूर कर लें। अब चलिए बिना टाइम बर्बाद किए आज की इस अमेजिंग वीडियो को शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले बात करते हैं Rune King Thor की। ये थॉर का एक ऐसा वर्जन है जिसे अपनी और पूरे एसगार्ड की लाइफ और डेथ की साइकिल तोड़नी थी। दरअसल कॉमिक्स में एसगार्डियन गॉड्स के भी गॉड्स थे, जिन्हें those who sit above in shadows कहा जाता था। रैग्नारोक यानी एसगार्डियंस की लाइफ और डेथ की साइकिल इन्हीं की वजह से होती थी। मतलब अगर सिंपल शब्दों में कहूँ तो एसगार्डियंस की डेथ से जनरेटेड एनर्जी शैडो गॉड्स को जिंदा रखे हुए थी। ओडिन इस बात को जानते थे, उन्होंने कई बार रैग्नारोक को रोकने की कोशिश भी की, इवन उनसे उनका मुकाबला भी हुआ, पर ओडिन हर बार हार जाते। और ऐसा इसलिए होता क्योंकि एसगार्डियंस की किस्मत टोटली शैडो गॉड्स के हाथों में थी। वो हमेशा एसगार्डियंस पर नज़र रखते थे, इसलिए उनके खिलाफ जाकर उन्हें हरा देना कभी पॉसिबल था ही नहीं। लेकिन ओडिन भी गॉड ऑफ विजडम थे। उन्होंने एक प्लान बनाया। प्लान ये था कि क्यों ना थॉर की पावर्स को छीनकर उसे अर्थ पर भेज दिया जाए, जिससे वो इंसानों के बीच रहकर अपनी असली ताकत को पहचानेगा और एक इंसान बन जाने की वजह से ही शैडो गॉड्स की नज़र भी उस पर नहीं पड़ेगी। और ऐसा ही हुआ। जब रैग्नारोक का टाइम आया तो ओडिन फिर मारे गए। पहले तो थॉर को लगा कि उसने सब कुछ खो दिया है, उसका भाई वाल्डर मारा गया, ओडिन और हेमडल वो भी नहीं रहे।
तो वो क्या करेगा? एसगार्ड को रैग्नारोक से वो कैसे बचा पाएगा? लेकिन मेरे सामने आया एक लड़का जो कि बेसिकली odin force थी। odin force ने थॉर को कुछ ऐसा हासिल करने के लिए कहा जो अनइमेजिनेबल था, यानी एंशिएंट रून्स की विजडम और मैजिक, ऐसी पावर जो थॉर को एक सेलेस्टियल लेवल तक पहुंचा देती। पर यह सब हासिल करने के लिए थॉर को एक बहुत बड़ा सेक्रीफाइस करना पड़ा। उसे अपनी दोनों आंखें निकालकर मिमिर की वेल में डालनी पड़ी और यग्डरसिल पर तब तक फांसी लगाकर लटकना पड़ा जब तक वो मर न जाए। थंडर गॉड ने ऐसा ही किया और फिर उसे एंशिएंट रून्स की पावर मिली, जिससे थॉर इतना पावरफुल बन गया कि those who sit above in shadows उसके सामने भीख मांगने लगे। लेकिन थॉर ने उनके कर्मों के लिए उन्हें नहीं छोड़ा और वो थंडर गॉड से हार गए। अब बात करते हैं Rune King Thor के पावर्स की। तो र्यून मैजिक हासिल करने के बाद थॉर प्रेजेंट को कंट्रोल कर सकता था। यूनिवर्स की हर एक चीज़ का पास्ट और फ्यूचर दोनों उसके सामने आ चुके थे, यानी आज से दस लाख साल बाद अर्थ पर क्या होगा वो भी थॉर को पता लग गया था। रियलिटी, सोल और मैटर मैनिपुलेशन जैसी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स उसके पास आ चुकी थी। इवन उसकी बेसिक पावर्स लाइक स्टेमिना और स्ट्रेंथ हद से ज़्यादा बढ़ चुके थे। इन्फिनाइट स्पीड से ट्रैवल करना, inter dimensional travel, cosmic awareness, supernatural sensory system, life creation और मरे हुए को जिंदा करना, ये सारी पावर्स अब थॉर के पास थीं। यहाँ तक कि अब तो वो odin force का मास्टर था। इसी सब की बदौलत थॉर ने मैंगो को सिर्फ अपने हाथों से रोक दिया था, जहाँ मैंगो कुछ और नहीं उन बिलियन बींग्स की हेट्रेड का सम और फिजिकल मैनिफेस्टेशन थी जिन्हें आज तक ओडिन ने मारा था। ये मॉन्स्टर सिर्फ गॉड्स को हराने के लिए बना था, एक लिविंग वेंजेंस जिसे रोका नहीं जा सकता। लेकिन थॉर ने उसे सिर्फ रोका ही नहीं बल्कि एक र्यून स्पेल से टच करते ही उसकी एग्जिस्टेंस ही खत्म कर दी। और एक एग्जाम्पल के तौर पर हम उसे डी सी के डूम्सडे की तरह मान सकते हैं। इसके अलावा इस कॉमिक में थॉर ने एक र्यून स्पेल से लोकी के सर को उसकी बॉडी से अलग कर दिया था और वो फिर भी मरा नहीं। वेलहला को एक ही ब्लास्ट में डिस्ट्रॉय करना, दो रेल्म्स के बीच के इंटर डायमेंशनल बैरियर को तोड़ना और बीटा रे बिल को सीधे यूनिवर्स के एंड पर टेलीपोर्ट कर देना, ये सब Rune King Thor के कुछ फीट्स हैं। इसके अलावा थॉर अकेला ही सर्टर और उसकी आर्मी से भी भिड़ गया था, वो सब उसके सामने कुछ नहीं थे। इवन कि इस सब में तो थॉर ने mjolnir का भी यूज़ नहीं किया। तो ये सारी बातें Rune King Thor को काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बनाती हैं। अब बात करते हैं फीनिक्स किंग थॉर की। ये थॉर का एक ऐसा वर्जन है जो यूनिवर्स के एंड टाइम तक सबसे पुराना गॉड था, यानी old king Thor with phoenix force. दरअसल इस टाइम यूनिवर्स खत्म होने वाला था और थॉर ऐसा नहीं चाहता था, क्योंकि उसने अर्थ को कुछ टाइम पहले ही दोबारा जिंदा किया था। ये सब रोकने के लिए वो कॉस्मोस के एंड तक गया, जहां उसे मिला old man Logan with phoenix force. Logan लाखों सालों से phoenix force की वजह से जिंदा था और जब दो पुराने दोस्त यानी ओल्ड किंग थॉर और वो मिले तो उनके बीच एक भयानक बैटल हुई, क्योंकि लोगन कभी नहीं चाहता था कि अर्थ दोबारा जिंदा हो। वो सबकी मौत देखकर थक चुका था और अब उसे यूनिवर्स का एंड चाहिए था ताकि phoenix force उसे छोड़ जाए और वो शांति से मर सके। मतलब लोगन कभी भी एक गॉड की तरह हमेशा जिंदा नहीं रहना चाहता था और इसी बात के लिए थॉर और वो भिड़ गए।
Old king Thor Odin force के लाखों साल के एक्सपीरियंस के साथ भी लोगों के सामने कुछ नहीं था। phoenix force एक मल्टीवर्सल एंटिटी है जिससे डायरेक्टली बिना किसी प्लानिंग के मुकाबला करना अपनी मौत को गले लगाना होगा। थॉर ओल्ड मैन फिनिक्स से हार गया, लेकिन phoenix force उसने थॉर को मारने से इनकार कर दिया क्योंकि थॉर ने कभी उससे प्यार किया था। फिर उसके बाद लोगन ने थॉर को बताया कि वो यूनिवर्स को ख़त्म नहीं करना चाहता, बल्कि वो कोई और है, यानी डॉक्टर डूम। ये डूम का सबसे पावरफुल वर्जन था एक्सेप्ट गॉड एम्पायर डूम, जिसके पास बियॉन्डर्स की पावर थी। डूम सबको ख़त्म कर देना चाहता था, phoenix force को भी और थॉर को भी। Sorcerer Supreme Doctor Strange, Ghost Rider यानी ज़रथोस, आयरन फिस्ट और स्टार ब्रांड जिसने बियॉन्डर तक को ख़त्म कर दिया। इस वक्त डूम के पास अपनी पावर्स के साथ साथ इन चारों की पावर्स थी, जिस वजह से ओल्ड मैन फिनिक्स भी कई हज़ारों सालों से उसे हरा नहीं पा रहा था। डूम को इन चारों सुपर हीरोज़ की पावर्स का यूज़ करते हुए लाखों साल बीत चुके थे, इसलिए वो इतना पावरफुल हो गया था कि घोस्ट राइडर की पेनेंस स्टेट ने थॉर को खून के आंसू रुलाए, उसे वो सारे दर्द महसूस कराए जो दूसरों को थॉर की वजह से झेलने पड़े थे। थॉर तो मानो हार ही गया कि तभी दूसरी तरफ ओल्ड मैन फिनिक्स यानी लोगन उसे डूम ने हेल फायर से तबाह कर दिया। phoenix force भी उसे नहीं बचा पाई, लेकिन जैसा होता ही है लोगन फिर उठ खड़ा हुआ, सिर्फ एक स्केलेटन के साथ। लेकिन उसे पता था कि वो फिर भी अकेले डूम को हरा नहीं पाएगा। उसने थॉर को उठने के लिए कहा, लेकिन थॉर वो पेनेंस स्टेट की वजह से अपनी ही बुरी यादों से मर रहा था। लोगन समझ चुका था कि अब ये अंत है। उसने mjolnir उठाया और phoenix force mjolnir में थॉर के सामने ही लोगन खत्म हो गया। अपने इकलौते पुराने दोस्त को उसके आखिरी समय में इस तरह देखकर थॉर की गॉडली पावर्स पेनेंस स्टेट तक को ओवरकम कर गई। मतलब वही पेनेंस स्टेट जिसने गैलेक्टस तक को खत्म कर दिया था, वो थंडर गॉड के सामने अब कुछ नहीं थी। फिर mjolnir को उठाते ही phoenix force थॉर के साथ एक हो गई। शायद ये सबसे पावरफुल थॉर था, लेकिन फिर भी डूम और फिनिक्स किंग थॉर के बीच की बैटल कई सदियों तक चली और आखिर में डूम हार गया। तो गाइस ये था फिनिक्स किंग थॉर। मैंने एक कहानी के थ्रू Rune King Thor और फिनिक्स किंग थॉर के पावर्स और फीट्स दोनों बता दी। पर अब सवाल ये उठता है कि इनमें से ज़्यादा पावरफुल कौन सा है? वेल, आप में से कई कहेंगे कि शायद Rune King Thor, पर जवाब इतना भी सिंपल नहीं है, क्योंकि अगर बात करें फिनिक्स किंग थॉर की तो उसके पास phoenix force की पावर थी, जो एक मल्टीवर्सल एंटिटी है इन्फिनाइट पावर के साथ, जो यूनिवर्स को क्रिएट और डिस्ट्रॉय दोनों कर सकती है। और ऐसा कॉमिक्स में हुआ भी है, लेकिन फिर भी इसकी पावर्स इसके होस्ट पर भी डिपेंड करती हैं। कॉमिक्स में इसका एक ऐसा वर्जन भी था जिसे नॉर्मल थॉर ने ही घुटनों पर ला दिया था, पर ओल्ड किंग थॉर एक बहुत पावरफुल गॉड है जिसके साथ इसका कॉम्बिनेशन में भी सबसे पावरफुल में से एक हो। और ऊपर से थॉर के पास odin force भी थी जो खुद एक गॉडली पावर है, और वहीं उसका दुश्मन डूम, उसके पास तो ऐसे सुपर हीरोज़ की पावर्स थी जो यूनिवर्स में सबसे पावरफुल थे। इवन स्टार ब्रांड ने तो बियॉन्डर्स तक को ख़त्म किया है, जहां the living tribunal जो मार्वल यूनिवर्स में सेकंड मोस्ट पावरफुल है वो तीन बियॉन्डर्स से हार गया था। तो इसका यही मतलब हुआ कि फिनिक्स किंग थॉर ने एक मल्टीवर्सल लेवल के डूम को हराया था, जिसके पास सॉर्सरर सुप्रीम की पावर भी थी।
तो इस हिसाब से तो फिनिक्स किंग थॉर की ये फीट उसे सबसे ज़्यादा पावरफुल थॉर बनाती है, और सच कहूँ तो इसके राइटर्स ने भी यही कहा है। लेकिन अगर बात करें Rune King Thor की तो उसकी पावर्स हमें कुछ और ही बताती हैं। उसने जिस तरह the one who sit above in shadows को हराया, मैंगो को टच करते हुए उसे इरेज कर दिया, लोकी को बिना मारे जिंदा रखा, इवन की एक डायमेंशनल बैरियर को तोड़ा, ये फीट्स उसे फिनिक्स किंग थॉर से ज़्यादा पावरफुल बनाती हैं। और यहाँ तक इस कॉमिक में यह भी कहा गया था कि वो गॉड्स जिन्हें थॉर ने हराया था वो सेलेस्टियल थे, जो बात Rune King Thor को यूनिवर्स में सबसे पावरफुल बीइंग्स में से एक तो ज़रूर बनाती है। और अगर इससे भी बात ना बने तो मार्वल की एक रिसेंट कॉमिक में लोकी ने the one who sit above in shadows को बियॉन्डर्स बताया था। उसने कहा था कि मे बी, यानी मे बी वो बियॉन्डर्स थे। वैसे लोकी का ये मे बी काफ़ी फ़र्क डालता है, क्योंकि अगर वो बियॉन्डर्स थे तो फिर Rune King Thor सबसे पावरफुल थॉर है, क्योंकि वो गॉड्स जिन्हें थॉर ने रैग्नारोक के टाइम हराया वो पांच थे, और पांच बियॉन्डर्स को एक साथ हरा देना बहुत मुश्किल काम है। बट अगर लोकी का वो मे बी गलत हुआ तो ऑब्वियस सी बात है Rune King Thor के पावर लेवल पर काफ़ी फ़र्क पड़ेगा, और फिर तो हम बस उसकी पावर्स का अंदाज़ा लगा सकते हैं, क्योंकि हमारे पास उससे रिलेटेड ज़्यादा रिसोर्सेज नहीं है। वो सिर्फ दो इशूज़ में आया था जिसकी वजह से हम Rune King Thor की और पावर्स देख नहीं पाए। बट अगर आप मेरा पर्सनल ओपिनियन पूछें तो Rune King Thor हर एंगल से मल्टीवर्सल थ्रेट्स को टक्कर दे सकता है, क्योंकि उसने अपने नॉर्मल थंडर गॉड फॉर्म में भी ऐसे कारनामे किए हैं जो हैरान करने वाले थे। तो Rune King Thor तो अपनी क्लास में टॉप पर था। बाकी वो गॉड्स जिन्हें थॉर ने हराया, आज तक ये क्लैरिफाई नहीं हो पाया है कि वो थे कौन। इवन कि मार्वल ने भी आज तक उन्हें सीक्रेट ही रखा है। तो ऐसा तो सिर्फ एक ही केस में हो सकता है अगर वो शैडो गॉड्स मल्टीवर्सल हों। तो क्या पता आने वाली किसी कॉमिक में the one who sit in shadows के बारे में हमें कुछ पता चले, लेकिन तब तक हम टेक्निकली पूरी तरह कंफर्म होकर फिनिक्स किंग थॉर को आज तक का सबसे पावरफुल थॉर मान सकते हैं, क्योंकि इसके केस में हम phoenix force की लिमिट्स के बारे में भी जानते हैं और ओल्ड किंग थॉर की भी, तो वो तो मल्टीवर्सल थ्रेट्स को हराने की काबिलियत रखता है। बाकी क्या पता Rune King Thor उससे कहीं ज़्यादा पावरफुल हो। वो गाइस ये एक बहुत फेयर कंपैरिजन है, जो कॉमिक्स में था वो मैंने आपको बता दिया। अब आपको क्या लगता है इन दोनों में से कौन सा थॉर ज़्यादा पावरफुल है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। हाउस ऑफ एम की स्टोरी हम शुरू कर चुके हैं, जिसका लिंक आपको स्क्रीन पर यहाँ मिलेगा। कॉस्मिक किंग थॉर के बारे में देखने के लिए इस दूसरी वीडियो पर क्लिक करें। आज का लाइक हम रखते हैं सिर्फ थ्री थाउजेंड लाइक्स के लिए, तो लाइक ज़रूर करना और जाने से पहले नॉक्स लकी वॉलपेपर को डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से ज़रूर डाउनलोड करना। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.